C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का आठवां सबक।
सबक नंबर आठ, Gandhi Ji, मुसन्निफ हामिदुल्लाह अफसर, सफ़ा नंबर तैंतालीस।
सन 1921 का जिक्र है। मैं एलएलबी का तालिब इल्म था। Gandhi Ji मेरे वतन मेरठ में तशरीफ लाए। मुझे उनसे मिलने का बड़ा शौक था। आखिर मेरी आरज़ू बर आई और मुझे उनकी खिदमत में हाजिर होने का मौका मिल गया। बातें करते करते Gandhi Ji ने मेरी अचकन की तरफ इशारा करके फरमाया, देसी क्यों नहीं पहनते? मैंने अर्ज किया, तीन चार देसी चीजें मुस्तकिल तौर पर इस्तेमाल करता हूं। देसी आम खाता हूं, देसी पान खाता हूं, देसी आलू खाता हूं और देसी शक्कर इस्तेमाल करता हूं। क्या ये काफी नहीं? Gandhi Ji ने बड़े जोर से कहकहा लगाया और फरमाया, तब तो आपके लिए देसी कपड़ा पहनना और भी आसान है। एक ही देसी चीज का तो और इजाफा होगा। उसके बाद मुतअद्दिद बार कई कई बरस के वक्फे से मुझे Gandhi Ji की खिदमत में हाजिर होने का मौका मिला। मगर हैरत है कि हर मर्तबा मुझे देखते ही उन्हें मेरी चार देसी चीज़ों में अपनी उसी पांचवीं चीज़ का ख्याल आ जाता। 1945 का ज़माना था। Gandhi Ji मसूरी पहाड़ पर बिरला हाउस में ठहरे हुए थे। मैं भी उसी साल मसूरी गया हुआ था और Gandhi Ji की खिदमत में कभी-कभी हाजिर होता रहता था। मसूरी में उन दिनों बहुत से लद्दाखी मजदूर आए हुए थे। लद्दाख कश्मीर में एक जगह है। यहाँ के रहने वालों को लद्दाखी कहते हैं। वो हर साल गर्मी के मौसम में काम की तलाश में मसूरी और दूसरे मकामात पर आ जाते हैं। ये सब के सब या उनमें से ज्यादातर मुसलमान थे। बेचारे बहुत गरीब थे। एक फटे हुए जांघिए और पेवंद लगे हुए शलूके के सिवा उनके बदन पर कुछ ना होता था। रात के वक्त टाट के बोरे में लिपट जाते थे। यही टाट का बोरा उनका लिहाफ था और यही उनका गत्ता। उन्हें इस हालत में देखकर Gandhi Ji को बड़ा तरस आया और उन्होंने उनकी इमदाद के लिए मुख्तलिफ तजवीज़ों पर गौर करना शुरू किया। इस सिलसिले में Gandhi Ji ने एक ऐसी इमारत की तामीर की तहरीक भी शुरू की जहाँ पर ये बेचारे पहाड़ी मजदूर ठहर सकें और उनसे उसका किराया ना लिया जाए। शायद उस इमारत के लिए डेढ़ लाख रुपए के वादे भी हो गए थे।
सफ़ा नंबर चवालीस।
एक दिन मैं बैठा हुआ था कि यह ज़िक्र चला कि उस इमारत का नाम क्या रखा जाए। कई नाम तजवीज़ हुए, मगर Gandhi Ji को कोई नाम भी पसंद न आया। आखिर फैसला हुआ कि उसे धर्मशाला कहा जाए। मैंने अर्ज़ किया, उस इमारत का नाम आप गरीब खाना क्यों नहीं रखते? एक और साहब वहाँ बैठे हुए थे, बोले, गरीब खाना तो शायद अपने ही घर को कहते हैं। मैंने कहा, जी हाँ, कहते तो हैं, लेकिन अपने घर को गरीब खाना महज इनकिसारी की वजह से कहते हैं। खुद को गरीब फ़र्ज़ कर लेते हैं और अपने घर को गरीब खाना करार देते हैं, वरना गरीब खाने के मानी गरीब के घर के सिवा और कुछ नहीं। Gandhi Ji को ये नाम पसंद आया। इसके बाद मुझे मालूम ना हो सका कि वो इमारत बनी भी या नहीं और उसका नाम गरीब खाना रखा गया या नहीं। Gandhi Ji झूठ बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। सत्याग्रह आश्रम में नेक चलनी और सच्चाई के कवायद बड़े सख्त थे। यहाँ तक कि बच्चों को भी उनकी पाबंदी करनी पड़ती थी। एक दफ़ा एक नौजवान आश्रम में रहने के लिए आए। ये बीए पास कर चुके थे। दस्तूर के मुताबिक Gandhi Ji ने उनके सुपुर्द ये काम किया कि तीन महीने तक वो आश्रम में रोज़ाना झाड़ू दिया करें। उस नौजवान को बच्चों से बड़ा उन्स था और बच्चे भी उससे बहुत मानूस थे। एक दिन आश्रम की एक आठ साल लड़की उस नौजवान से एक लीमू छीनना चाहती थी। वो उस लड़की के साथ खेलने लगा। खेलते खेलते उसे थका दिया, लेकिन लीमू नहीं दिया। लड़की तंग आकर रो पड़ी। असल में ये लीमू आश्रम के एक मरीज़ के वास्ते था। उस लड़की को कैसे दे दिया जाता? जब लड़की रोने लगी तो उस नौजवान की कुछ समझ में ना आया कि अब क्या करे। आखिर उसे एक तरकीब सूझी। उसने लीमू हाथ में लेकर ज़ोर से अपना हाथ हिलाया और ये ज़ाहिर किया कि जैसे लीमू को साबरमती नदी में फेंक दिया हो। मगर असल में ऐसा नहीं किया था, बल्कि लीमू को अपनी जेब में रख लिया था। अब लड़की का ध्यान नदी की तरफ़ गया और कहने लगी।
मैं लीमू को नदी से निकाल लाऊं, किनारे ही पर तो होगा। सफ़ा नंबर पैंतालीस।
नौजवान ने जवाब दिया, लीमू में, लीमू नदी में डूब गया, अब तुम उसे निकाल नहीं सकती। बात आई गई हुई। दोनों बातें करते हुए आगे बढ़े। इत्तेफाक ऐसा हुआ कि मरीज के कमरे की तरफ जाते हुए उस नौजवान ने अपनी जेब से रुमाल जो निकाला तो उसके साथ लीमू भी जेब से निकलकर जमीन पर गिर पड़ा। लड़की हक्का बक्का रह गई और नफरत से नौजवान की तरफ देखकर बोली,
हैं? अच्छा, आपने मुझसे झूठ बोला? लीमू आपने जेब में रख लिया था और मुझसे कह दिया कि मैंने नदी में फेंक दिया। आश्रम में रहकर आपने इतनी बुरी बात की। मैं बापू से कहूंगी कि आप झूठ बोलते हैं।
ये कहकर वो भागी और सीधी Gandhi Ji की खिदमत में पहुंची और उनसे कह दिया कि फलां आदमी ने इस तरह झूठ बोला। Gandhi Ji ने कहा, <laughs> हम मालूम करेंगे कि क्या बात है और क्यों उन्होंने झूठ बोला। शाम को दुआ के बाद Gandhi Ji ने उस नौजवान को बुलाया और उससे पूछा कि क्या बात थी। उसने सारा किस्सा सुना दिया और कहा, ये सब मजाक था। Gandhi Ji ने मुस्कुराते हुए उससे कहा, "हम्म, देखो, आइंदा से इस बात का ख्याल रखो कि बच्चों से मजाक में भी झूठ ना बोलो।
सफ़ा नंबर छियालीस।
मानी याद कीजिए।
इश्तियाक,
शौक,
आरज़ू बर आना,
मुराद पूरी होना,
अचकन,
शेरवानी जैसा एक लिबास,
देसी,
अपने देश का,
कहकहा,
जोर की हंसी, ठट्ठा,
मुतअद्दिद,
कई, एक से ज्यादा,
वक्फा,
खाली वक्त, मोहलत, फुर्सत,
मकामात,
मकाम की जमा, जगह,
शलूका,
एक कुर्ता जो सीने से कमर तक का होता है,
पैवंद,
किसी फटे हुए कपड़े में दूसरे कपड़े का जोड़,
तरस आना,
रहम आना,
इमदाद,
मदद,
तजवीज़,
तदबीर, राय,
तहरीक,
किसी काम के लिए उभारना, आमादा करना,
धर्मशाला,
मुसाफिरों के ठहरने की जगह,
इनकिसार,
खुद को मामूली और कमतर समझना,
बर्दाश्त,
सहना,
आश्रम,
पनाह की जगह,
फ़र्ज़ करना,
वक्ती तौर पर मान लेना,
नेक चलनी,
अच्छा चाल चलन, कायदे की जमा, उसूल,
कवायद, दस्तूर,
कायदा, कानून,
उन्स,
मोहब्बत, प्यार, लगाव।
मानूस,
जाना पहचाना।
तंग आना,
परेशान हो जाना।
हक्का बक्का रह जाना,
हैरान रह जाना।
आइंदा।
आने वाला वक्त।
सफ़ा नंबर सैतालीस। सोचिए और बताइए।
एक, Gandhi Ji कहाँ तशरीफ़ ले गए थे?
दो, Gandhi Ji ने अचकन की तरफ़ इशारा करके क्या फरमाया?
तीन, Gandhi Ji ने क़हक़हा क्यों लगाया?
चार, Gandhi Ji मसूरी में किस जगह ठहरे हुए थे?
पाँच, लद्दाखी मजदूर गर्मी के मौसम में मसूरी किस लिए आते थे?
छः, लद्दाखी मजदूरों पर Gandhi Ji को क्यों तरस आया?
सात, गरीब खाना किस घर को कहा जाता है?
आठ, सत्याग्रह आश्रम में किन कवायद की पाबंदी होती थी?
नौ, बच्ची को नौजवान क्या वाकई धोखा देना चाहता था?
खाली जगह को सही लफ्ज से भरिए।
एक, मुझे उनसे मिलने का बड़ा खाली जगह था।
दो, तीन चार देसी चीज़ें खाली जगह इस्तेमाल करता हूँ।
तीन, Gandhi Ji ने बड़े ज़ोर से खाली जगह लगाया।
चार, मसूरी में उन दिनों बहुत से लद्दाखी मजदूर खाली जगह हुए थे।
पाँच, वो हर साल गर्मी के मौसम में काम की तलाश में खाली जगह और दूसरे मकामात पर आ जाते हैं।
छः, उन्हें इस हालत में देखकर खाली जगह को बड़ा तरस आया।
सात, आखिर फैसला हुआ कि उसे खाली जगह कहा जाए।
सफ़ा नंबर अड़तालीस। वाहिद से जमा और जमा से वाहिद बनाइए।
मवाक़े,
ख़याल,
मकामात,
तजावीज़,
इमारत,
तरकीब।
इत्तिफाक,
यहाँ दिए हुए लफ्ज़ों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
तालिब इल्म,
वतन,
मौका,
इजाफ़ा, तामीर।
खिदमत, गौर करने की बात।
Gandhi Ji मेरे वतन मेरठ में तशरीफ़ लाए। इस जुमले में तशरीफ़ लाए Gandhi Ji के लिए इस्तेमाल किया गया है। इसके मानी है Gandhi Ji आए। इस बात का ख्याल रखिए कि ख़ुद अपने लिए तशरीफ़ लाने का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करते, बल्कि ये लफ्ज़ हमेशा एहतरामन दूसरों के लिए इस्तेमाल किया जाता है।
सबक में नौजवान के लिए फलां आदमी इस्तेमाल हुआ है।
अगर किसी शख्स या चीज़ का ज़िक्र उसकी गैर मौजूदगी में नाम लिए बगैर किया जाए तो उस नाम की जगह फ़लाँ इस्तेमाल करते हैं।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का आठवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक नौ आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.